हेलो एवरीबॉडी, स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का Law Wallah पे। मेरा नाम है इसरा और आज के सेशन में हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। आज हम लोग CPC के अंदर order 38 कवर करने वाले हैं, जो कि डील करता है with arrest and attachment before judgment. तो यहाँ पे प्रोविजंस दिए गए हैं जहाँ पे कोर्ट को ऐसा लगता है अगर कि जो डिफेंडेंट है वो जो कोर्ट का प्रोसेस है या जो प्लेंटिफ की राइट उस सूट में निकल के आ रही है उसको डिटरमाइन करने में रोक लगा रहा है, या जो कोर्ट का प्रोसेस है उसको उसमें रोक लगा रहा है, उसको डिले करने की कोशिश कर रहा है, कोर्ट के प्रोसेस को अवॉइड करना चाहता है, और ऐसा करने में मान के चलिए वो अपनी प्रॉपर्टी बेच देता है जिसके ऊपर वो सूट इंस्टीट्यूट किया गया था, जिससे रिलेटेड वो मैटर था। तो कोई ऐसी सिचुएशन अराइज हो रही है जहाँ पे कोर्ट ऐसा, कोर्ट को ऐसा ऑर्डर करना पड़ रहा है फॉर अरेस्टिंग सच डिफेंडेंट और फॉर अटैचिंग his property, क्योंकि in the interest of justice court को ये लगता है कि इतना सफिशिएंट रीजन है, कोर्ट अपने आप को सेटिस्फाई करेगा कि इतना ज़रूरी है इस डिफेंडेंट को arrest करना, इसके लिए वारंट ऑफ arrest इशू करता है कोर्ट बिफोर द जजमेंट। तो कोर्ट चाहे किसी भी स्टेज पे, सूट के किसी भी स्टेज पे एक वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है और उस पर्टिकुलर डिफेंडेंट की प्रॉपर्टी को भी अटैच कर सकता है अगर वो डिफेंडेंट अपने, अ, अपने ऐसे कार्य, कुछ ऐसे कार्य करता है जिससे कोर्ट को ये लगता है कि हमारा जो प्रोसेस है, कोर्ट का जो प्रोसेस है वो हैम्पर हो सकता है, वो डिले हो सकता है, प्लेंटिफ की राइट को हम डिटरमाइन करने से चूक सकते हैं, तो ऐसे में कोर्ट चाहे तो वो वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है। ये बात दी गई है order 38 में। order 38 के रूल्स 1 टू 4 बेसिकली डील करते हैं with the arrest before judgment, और order 38 के रूल्स 5 टू 13 डील करते हैं with the attachment before judgment. ये सारे प्रोविजंस आपको देखने को मिलेंगे ऑर्डर्स में, as well as section 94 supplemental proceeding में भी इसके बारे में बात करी गई है। तो ये ऐसा, अ, टूल है, ऐसा मैकेनिज्म है जो सिविल कोर्ट्स को दिया गया है ताकि कंप्लीट जस्टिस ये कर पाएँ फॉर the parties. अब ये जो टॉपिक है ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आपको अच्छे से करना है क्योंकि इस पॉइंट पे आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पे हम लोग डेली टारगेट्स देखेंगे। सबसे पहले प्रोविजंस जो दिए गए हैं order 38 में, यानी कि रूल्स, रूल्स 1 टू 13 हम लोग कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि ये जो arrest और अटैचमेंट हो रहा है इसके ग्राउंड्स क्या हैं, किन ग्राउंड्स पे कोर्ट ऐसा arrest करेगा या ऐसी प्रॉपर्टी को अटैच करेगा, कौन से वो ग्राउंड्स हैं। साथ ही साथ सेक्शन 95 को हम लोग कवर करने वाले हैं जो कॉम्पनसेशन से रिलेटेड है। यहाँ पे कोर्ट चाहे तो 50,000 तक का जो कॉस्ट है कॉम्पनसेशन, अ, पे करने को कहा जाएगा प्लेंटिफ से।
साथ ही साथ सेक्शन 94 सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स हम लोग कवर करेंगे <clears throat> और फिर हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। सेक्शन 94 सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स से डील करता है। इसमें सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन प्रोविजंस दिए गए हैं। यहाँ पे to prevent the ends of justice from being defeated court क्या कर सकता है? कोर्ट एक वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है डिफेंडेंट को। किस लिए? To show cause why should he not furnish security for his appearance. साथ ही साथ डिफेंडेंट को डायरेक्ट किया जा सकता है कि आप फर्निश सिक्योरिटी को फर्निश करिए या कोई ऐसी प्रॉपर्टी को कोर्ट में जमा करिए और कोर्ट में जमा करके कोर्ट के डिस्पोजल पे छोड़ दीजिए, या फिर अटैचमेंट ऑफ एनी प्रॉपर्टी, इसके बारे में कोर्ट इशू कर सकता है। टेम्पररी इंजंक्शंस के लिए कोर्ट ऑर्डर्स कर सकते हैं, इंटरलॉक्यूटरी ऑर्डर्स कोर्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ एक रिसीवर को अपॉइंट करवाया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें कहाँ दी गई हैं? सेक्शन 94 में। और इसका प्रोसीजरल एस्पेक्ट, इसका प्रोसीजरल एस्पेक्ट देखिए यहाँ पे order 38, order 38 rules 1 to 4, order 38 rules 5 to 13 deal करते हैं with the attachment of property, temporary injunction, interlocutory order और रिसीवर। ये सारी चीज़ें हम लोग आगे करने वाले हैं। आज हम लोग ए पॉइंट और बी पॉइंट को कवर करने वाले हैं। अब यहाँ पे सेक्शन 94, 95, 94 में सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स हैं, 95 में कॉम्पनसेशन है। ये आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ही प्रोविजंस। तो ये पांच चीज़ें हैं जो सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स में दी गई हैं: arrest before judgment, attachment before judgment, temporary injunction, receiver and interlocutory orders. और ये दिया गया है हमारे civil procedure code के पार्ट 6 में। कॉम्पनसेशन की अगर हम लोग बात करें तो पहले इसका अमाउंट कम था, अब इसको 50,000 कर दिया गया है by the amendment act of 1999। ये प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया है, direct question, the amendment act. अब देखिए, अब जो रूल्स है 1 टू 4 ये बेसिकली arrest before judgment से रिलेटेड है और 5 टू 13 अटैचमेंट से रिलेटेड है। अब ये जो प्रोविजंस हैं ये बेसिकली डिफेंडेंट को arrest करने के लिए डाले गए हैं ताकि कोर्ट के प्रोसेस को डिफेंडेंट अवॉइड किसी भी तरीके से ना कर पाए। ये कोर्ट का डिस्क्रिशन होता है। किस लिए कि भाई प्लेंटिफ कम से कम अपना जो डिक्री का अमाउंट है, जो क्लेम वो कर रहा है, उसको रियलाइज कर पाए, स्मूथ प्रोसेस चले, साथ ही साथ एग्जीक्यूशन कहीं पे डिफीट ना हो। क्योंकि अगर आप किसी भी पर्सन की, किसी भी पार्टी के राइट को डिसाइड कर रहा है कोर्ट, और अगर उसको आपने एग्जीक्यूट ही नहीं कराया, आपने सिर्फ बता दिया आपकी ये राइट है, आपकी ये राइट है, लेकिन अगर प्लेंटिफ या डिफेंडेंट को अपनी राइट्स और लाइबिलिटीज़ को एग्जीक्यूट ही नहीं कर सकता है अगर वो, तो ऐसी डिटर्मिनेशन का कोई भी पॉइंट नहीं है। तो ये जो एग्जीक्यूशन है, ये एग्जीक्यूशन अच्छी तरीके से हो पाए, इसी कारण ये आपको प्रावधान दिया गया है order 38 में।
अब देखिए, अब यहाँ पे ये दिया गया है रूल वन में, इंपॉर्टेंट बात देखिएगा, कोर्ट किसी भी स्टेज चाहे, किसी भी स्टेज पे चाहे, जैसे कि सम्मन इशू करने से पहले क्या कर सकता है, एक वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है शो कॉज करने के लिए कि why should he not furnish security for his appearance. ठीक है, सिक्योरिटी फॉर अपीयरेंस आप क्यों ना आप, अ, एक शो कॉज करिए, आप you come appear before the court and show cause why should not you furnish security for your appearance. ठीक है, अब ऐसे ग्राउंड्स क्या हैं, देखिए दो ग्राउंड्स हैं। Number one, defendant with intent to delay plaintiff और avoid the process of the court, या फिर for delaying execution of the decree क्या कर रहा है, he has absconded और left the local limits of court jurisdiction और is about to leave uh, और abscond from the local limits of court jurisdiction और he has disposed of remove property from local limits, limits of court jurisdiction, यानी कि उसने प्रॉपर्टी मान के चलिए बेच दी, वो भाग गया है, कोर्ट की लोकल लिमिट्स छोड़ के भागने वाला है, भागने वाला है। अगर कोर्ट को ऐसी कोई भी सिचुएशन लगती है, ऐसा कोई भी कोर्ट को अगर अंदेशा भी लगता है, तो वो वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है before issuance of summon. Second point क्या कहता है, defendant is about to leave India, किस लिए, ताकि ये जो प्रोसेस है इसको ऑब्स्ट्रक्ट कर सके, डिक्री को, एग्जीक्यूशन को डिले कर सके। ऐसे सिचुएशन में कोर्ट एक वारंट ऑफ arrest इशू करेगा for the defendant to appear and show cause why should he not furnish security for his appearance. ये रूल वन में दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ याद ये रखनी है कि ये डिस्क्रिशन होता है कोर्ट का, और इसमें कोर्ट को पूरी तरह से अपने आप को सेटिस्फाई कर लेना है with full care. Court has to take due care, और ये कॉशन कोर्ट को लेना है, मतलब ये ऐसे ब्लेटेंटली इस प्रोविजन को नहीं अप्लाई करेंगे या without taking in consideration all the aspects, सब कुछ कंसिडरेशन में लेके ही आपको ये प्रोविजन को, मतलब ये जो आपको एक टूल दिया गया है कोर्ट को, उसको उसी के बाद अप्लाई करना है। सबसे पहले court must have the reason to believe. Court को ये, अ, पूरी तरह से कोर्ट को ये पक्का हो कि एडिक्वेट मटेरियल फैक्ट्स पे ये पक्का हो जाए कि यार ये डिफेंडेंट भागने वाला है, he is about to abscond, ये तो प्रॉपर्टी बेच देगा। अब मान के चलिए प्रॉपर्टी थर्ड पार्टी के पास चली गई तो, तो प्रोसीडिंग चल चुकी, क्योंकि अब तो दूसरा मैटर आएगा। अब वो थर्ड पार्टी ने तो प्रॉपर्टी खरीदी है, पैसे दे के खरीदी है, वो तो राइटफुल ओनर हो गया है। अब क्या करें? तो ऐसे सिचुएशन में कोर्ट ये, अ, वारंट ऑफ arrest इशू कर सकता है, लेकिन यहाँ पे प्रॉपर केयर एंड कॉशन के साथ। अब यहाँ पे कोर्ट को एक रियल डेंजर होना चाहिए। मतलब क्या है, एक बे मतलब कोई अगर आके कोर्ट के सामने कह रहा है कि डिफेंडेंट जो है प्रॉपर्टी बेचने वाला है, तो ये फर्जी बातों पे कोर्ट यकीन नहीं करेगा। कोर्ट को अपनी सेटिस्फैक्शन करनी है with eminent real danger that defendant will remove his property from the jurisdiction of the court.
अब इस पे एक इंपॉर्टेंट केस लॉ है Vari Jacob versus Sosamma 2004 supreme court का। यहाँ पे ये कहा गया है प्लेंटिफ ये जो प्रोविजन दिया गया है कोर्ट, कोर्ट की जो पावर है इसको एज अ वेपन नहीं यूज करेगा कि मान के चलिए प्लेंटिफ अपने मैटर को मजबूत करने के लिए इसको यूज कर रहा है और मान के चलिए डिफेंडेंट को arrest करवा ले रहा है, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। वरी जेकब के केस में कहा गया क्योंकि यहाँ पे ड्यू केयर और कॉशन का प्रोविजन है और कोर्ट अपना डिस्क्रिशन तभी अप्लाई करेगा जब कोर्ट को ये रियल डेंजर लग रहा है कि यार ये प्रॉपर्टी बेच देगा। और उसके बाद एक केस था Raman tech versus process engineering company का, जहाँ पे ये कहा गया कि ये जो पावर है ये ईजी एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के लिए आप नहीं यूज़ करेंगे कि मान के चलिए डिक्री को एग्जीक्यूट कराना है तो arrest करवा लिया और फिर ईजीली, मतलब आप कम से कम अदर पार्टी को पूरा अपॉर्चुनिटी तो दीजिए अपने पक्ष रखने की, अपनी आ, अपने केस को मजबूत करने की। मान के चलिए आप अगर arrest करवा ले रहे हैं उसको और उसको मतलब उसको उस उसके भी जो पक्ष है उसमें भी बाधा अगर आप डाल रहे हैं by arresting, by sending him show cause to furnish security, security के लिए, तो ऐसे में इसको ईजी एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के लिए आपको यूज़ नहीं करना है। दोनों ही केस लॉ याद रखिएगा। कोर्ट को ये सेटिस्फैक्शन पूरी तरह से रखना है कि ये बोनाफाइडी सूट है। कोर्ट क्या यहाँ पे कंसिडर करेगा, कोर्ट यहाँ पे कंसिडर ये करेगा, याद रखिएगा ये कोर्ट का कंसिडरेशन है कि एक बोनाफाइडी सूट था और उस सूट में जो कॉज ऑफ एक्शन है वो जो प्लेंट में एलिगेशंस करे हैं ना प्लेंटिफ ने, ये नहीं कि इस सूट में कॉज ऑफ एक्शन कुछ और निकल के आ रहा है, एलिगेशन कुछ और थे, तो ये जो बोनाफाइडी सूट किया गया है it is related to the same allegations presented in presented in the plaint and court feels like there is a real danger that the defendant may remove his property. अब इस सेटिस्फैक्शन, इस कंसिडरेशन पे लीडिंग केस है सेठ चंद मूल वर्सेस पुरुषोत्तम दास का 1926 मद्रास हाईकोर्ट का, जहां पे ये कहा गया कि कोर्ट को पूरी तरह से ये अपने आप को सेटिस्फाई कर लेना है और इन पॉइंट्स को कंसिडर करना है कि एक बोनाफाइड सूट होना चाहिए जहां पे कॉज ऑफ एक्शन निकल के आ रहा हो और जो एलिगेशन प्लेंट में किए गए हैं उससे रिलेटेड होना चाहिए और एक डेंजर हो कोर्ट को जो रियल नेचर का हो कि डिफेंडेंट अपनी प्रॉपर्टी को बेच सकता है। रूल टू क्या बात करता है? रूल टू ये कहता है कि भाई मान के चलो डिफेंडेंट फेल कर जाता है ये शो कॉज करने के लिए कि क्यों ना, मतलब शो कॉज करने के लिए फेल कर जाता है और फर्निशिंग सिक्योरिटी। ऐसे में कोर्ट क्या करेगा? कोर्ट उसको ऑर्डर करता है डिपॉजिट करे वो कोर्ट में आके कोई भी पैसा या कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी जो उसके क्लेम, जो उसके अगेंस्ट क्लेम किया गया है उसको सफिशिएंट हो सेटिस्फाई करने के लिए। कोर्ट क्या ऑर्डर करेगा कि आप ये पैसा जमा करिए, आप पच्चीस हज़ार रुपये जमा करिए, आपका, आपके अगेंस्ट ये क्लेम किया गया है और कम से कम इस क्लेम को सेटिस्फाई कर पाए, या फिर फर्निश सिक्योरिटी फॉर अपीयरेंस, इसके लिए कोर्ट ऑर्डर कर सकता है। अब यहाँ पे कोर्ट, ये जो डिफेंडेंट है ये श्योरिटीज़ को भी अपॉइंट कर सकता है अपनी बिहाफ पे। तो यहाँ पे अगर कोई भी ऐसी श्योरिटी होगी वो डिफेंडेंट के जगह पे अपने आप को बाइंड करेगी, और रूल थ्री इसी श्योरिटी के बारे में बात करता है। मान के चलिए अगर कोई श्योरिटी थी डिफेंडेंट की और वो अप्लाई ये करती है कि प्लीज़ कोर्ट से कहती है कि मुझे इस ऑब्लिगेशन से डिस्चार्ज कर दीजिए। मान के चलिए श्योरिटी क्या कहती है, श्योरिटी कहती है कि मुझे इस ऑब्लिगेशन से डिस्चार्ज कर दीजिए, कर, कर दीजिए, तो कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट फिर से ऑर्डर करेगा डिफेंडेंट को और उसके लिए वारंट ऑफ arrest इशू करेगा कि भाई आप फ्रेश सिक्योरिटी दो, फ्रेश सिक्योरिटी दो, और क्योंकि ये जो सिक्योर, ये जो आपकी श्योरिटी थी ये डिस्चार्ज होने वाली है। अब यहाँ पे रूल फोर क्या कहता है, रूल फोर ये कहता है कि हम सिविल प्रिजन में डिफेंडेंट को डाल देंगे अगर रूल टू और रूल थ्री के जो प्रोविजंस हैं उसको वो कंप्लाई नहीं करता है, अगर वो प्रोविजंस फुलफिल नहीं हो रहे हैं, कंप्लीट नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे केसेस में सिविल प्रिजन में डाल दिया जाएगा। ये दिया गया है not more than six month, मतलब सिक्स मंथ से ज़्यादा तक के, के टाइम पीरियड के लिए नहीं डाला जाता है सिविल प्रिजन में, और सिक्स वीक से ज़्यादा नहीं डाला जाएगा अगर प्रॉपर्टी जो है वो पचास रुपये से ज़्यादा एक्सीड नहीं करती है। ठीक है, तो जब ये सिक्योरिटी फर्निश नहीं कर पा रहा है, जैसा कि रूल वन में दिया गया है, रूल टू में दिया गया है कि जहाँ पे आप की जो श्योरिटी है, जहाँ पे जो सिक्योरिटी आपने जो सिक्योरिटी है वो आप डिपॉजिट नहीं कर पाए, और रूल थ्री ये कहता है कि भाई जो डिफेंडेंट की श्योरिटी है वही अपने ऑब्लिगेशन से आ, आ, अपने ऑब्लिगेशन से डिस्चार्ज होना चाहती है, तो ऐसे केसेस में कोर्ट चाहे तो उसको सिविल प्रिजन में डाल सकता है। और ऐसी कोई भी जो डिक्री होती है जो arrest before judgment से रिलेटेड होती है, ये अपीलेबल होती है और इसके अगेंस्ट रिविजन भी हो सकता है, इसका रिविजन भी हो सकता है। ठीक है, तो ये हो गए आपके provisions relating to arrest before judgment. लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट याद ये रखना है, ये जो arrest before judgment के प्रोविजंस हैं ये सेक्शन 16 में, सेक्शन 16 के सब सेक्शन ए से लेकर के डी तक के जो प्रोविजंस दिए गए हैं, जो प्रॉपर्टीज दी गई हैं इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो मैटर है, उनमें ये अप्लाई नहीं करेगा। जहाँ पे हम लोग ने पढ़ा था प्लेस ऑफ सुइंग से रिलेटेड जो प्रोविजंस हम लोग ने पढ़े थे वहाँ पे सबसे पहले suit for recovery of immovable property में आप arrest before judgment नहीं कर सकते। कोई पार्टीशन से रिलेटेड प्रॉपर्टी, अ, कोई मैटर है, कोई रिडेम्पशन या फोरक्लोजर से रिलेटेड मैटर है, या कोई ऐसी डिटर्मिनेशन, कोई ऐसी राइट या इंटरेस्ट का डिटर्मिनेशन है इस किसी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी में, और इसी पे एक केस लॉ है M S Chelsea Mills versus M S Chaurasia का 1991 दिल्ली, दिल्ली हाई कोर्ट का, जहाँ पे ये बताया गया है कि भाई arrest before judgment can not be ordered और इसके बारे में गाइडलाइंस इशू करी गई। अब यहाँ पे सेक्शंस ए टू डी आपको याद रखना है अपने प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये पूछे ही जाते हैं, लेकिन ये भी पूछा जाता है कि arrest before judgment कौन से मैटर्स में आप नहीं ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये आपके दिए गए हैं, अ, सेक्शन 16 ए टू डी और आपके order 38 में। क्लियर? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग देखेंगे attachment before judgment. सबसे पहले तो ये समझते हैं अटैचमेंट का मतलब क्या होता है। अटैचमेंट का मतलब ये होता है कि प्रॉपर्टी को इस तरह से आपसे ले लिया जाता है, मतलब अगर आप उस प्रॉपर्टी के ओनर हैं तो जो राइट होता है ना एलियनेशन का, एलियनेशन का राइट जो होता है, जो ओनरशिप का राइट होता है, मतलब आपको जो प्रॉपर्टी बेचने का राइट होता है, आपकी ओनरशिप का राइट होता है, आपका पोजेशन जो होता है, वो सब आपके पास से चला जाता है। जब प्रॉपर्टी अटैच होती है तो आपकी प्रॉपर्टी की एलियनेशन की राइट, ओनरशिप की राइट, पोजेशन की राइट आपसे छीन ली जाती है। तो इसके प्रोविजंस दिए गए हैं order 38 में, रूल्स 5 टू 13। सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि भाई रूल 5 क्या कहता है। रूल 5 ये कहता है सिंपली कि कोर्ट किसी भी स्टेज पे अगर वो सेटिस्फाई हो रहा है इस बात से कि जो डिफेंडेंट है वो ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है या डिले कर रहा है execution of decree against him, या फिर again defendant is about to dispose of his property और any part of the property, या फिर उस प्रॉपर्टी को कोर्ट के जुरिस्डिक्शन से हटा रहा है, तो कोर्ट क्या कहेगा? कोर्ट ये कहेगा कि वो जो प्रॉपर्टी है उस पार्ट का जो, उस प्रॉपर्टी का कुछ भी पार्ट है जो सेम वैल्यू है, उस सेम वैल्यू का जो क्लेम उसके अगेंस्ट किया गया है उसको आप यहाँ पे कोर्ट में आके प्रोड्यूस करिए। या अगर कोई ऐसी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर है जहाँ पे कोर्ट ऑर्डर करना चाहता है उस प्रॉपर्टी के अटैचमेंट से, तो उस प्रॉपर्टी को कोर्ट में सबमिट करिए या उस पार्ट को प्रॉपर्टी के कोर्ट में सबमिट करिए। या फिर कोर्ट कहेगा कि आप शो कॉज करिए कि क्यों ना आपसे, आपके अगेंस्ट, आप अपने अगेंस्ट एक सिक्योरिटी रखिए फॉर अपीयरेंस, अपीयर करिए और शो कॉज करिए इस बारे में। तो ये दिया गया है आपके रूल 5 में।
उसके बाद आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके सब रूल्स टू और थ्री क्या कहते हैं। यहाँ पे plaintiff shall specify the property, अगर कोर्ट चाहे तो प्रॉपर्टी जो अटैच करी जा रही है उसकी एस्टिमेटेड वैल्यू क्या है, कोर्ट चाहे तो प्लेंटिफ से इसके बारे में जो डॉक्यूमेंटेशन है, जो भी एस्टिमेटेड वैल्यू है वो ले सकता है। और इस कारण कोर्ट क्या करेगा, कंडीशनल अटैचमेंट ऑर्डर कर देगा। ऑर्डर ऑफ कंडीशनल अटैचमेंट होता है बाय कोर्ट, किसमें, सब रूल थ्री में। When defendant fails to show cause और फेल्स टू फर्निश सिक्योरिटी, ऐसे केसेस में कोर्ट क्या करेगा, कंडीशनल अटैचमेंट इशू कर देगा, सब रूल थ्री में दिया गया है। अब रूल सेवन और ट्वेल्व बेसिकली डील करते हैं मोड ऑफ मेकिंग अटैचमेंट, किस तरीके से ये अटैचमेंट किया जाएगा, तो ये दिया गया है सेक्शन सिक्सटी में, यानी कि जो एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री में जिस तरह से अटैचमेंट किया जाता है उस तरह से आपका मोड रहेगा इस, इस प्रॉपर्टी को अटैच करने के लिए भी, जो attachment before judgment होता है। और सेक्शन सिक्सटी में बेसिकली एक पूरी लिस्ट दी गई है जहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टीज अटैच करी जाएंगी और कौन सी प्रॉपर्टीज नहीं अटैच करी जाएंगी, जैसे कि जो रोज़मर्रा के जैसे कपड़े हैं, कोई ऐसे टूल्स हैं, वेपन्स हैं जिससे किसी का कारोबार चल रहा है, या कोई ऐसे यूटेंसिल्स हैं, बेसिकली ऐसे लिस्ट दी गई है जहाँ पे प्रॉपर्टीज़ कौन सी अटैच करी जाएंगी वो और नहीं अटैच करी जाएंगी वो दी गई है, ठीक है। रूल टू क्या कह रहा है, देखिए रूल टू नहीं, रूल ट्वेल्व। रूल ट्वेल्व ये कह रहा है कि अगर कोई एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है जो किसी एग्रीकल्चरिस्ट के पोजेशन में है उसको आप अटैच नहीं करेंगे। Any agricultural produce in possession of agriculturist उसको आप अटैच नहीं करेंगे। क्लियर हो गई बात। अब रूल्स टेन, इलेवन, टेन, इलेवन, इलेवन ए और थर्टीन बहुत इंपॉर्टेंट है। रूल टेन क्या कह रहा है, ऐसा जो प्रोविजंस दिए गए हैं फाइव टू थर्टीन ये स्ट्रेंजर्स पे अप्लाई नहीं करेंगे, यानी कि कोई भी ऐसे लोग जो सूट में पार्टी ही नहीं उन पे अप्लाई नहीं करेंगे, या कोई ऐसा इंसान है जो डिफेंडेंट के अगेंस्ट डिक्री होल्ड कर रहा है और वो सेल के लिए अप्लाई कर रहा है तो उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब इलेवन क्या बात करता है, इलेवन कहता है कि कोई भी री अटैचमेंट नहीं होगा प्रॉपर्टी का, कोई भी प्रॉपर्टी जिसके लिए अटैचमेंट का ऑर्डर करा जा सकता है which is once attached execution में, उसको री अटैच नहीं किया जाएगा। रूल इलेवन कहता है, याद रखिएगा order 38 रूल इलेवन, ये प्रीलिम्स में पूछा जाएगा। ये जो है ये आपके प्रीलिम्स के याद रखिएगा पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद रूल इलेवन ए क्या कहता है, देखिए रूल इलेवन कहता है कि जो प्रोविजंस हैं अटैचमेंट के in the execution of decree will be applicable in the attachment before judgment. तो वो प्रोविजंस अटैच, जो एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री में एप्लीकेबल प्रोविजन जो कि अभी हम लोगों ने देखा वो यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे। और रूल 13 बेसिकली डील करता है द स्मॉल कॉज कोर्ट के बारे में। वो बताता है कि ऐसे मैटर्स में जो अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड है उसमें स्मॉल कॉज कोर्ट के पास कोई पावर नहीं रहेगी, वो पावरलेस रहेगा, ये दिया गया है रूल 13 में। तो ज़रूरी नहीं है क्वेश्चन जो है वो रूल 13 से रिलेटेड आए, लेकिन इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है which of the following court, court does not have power to order attachment before judgment. तो उसमें हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और, uh, the small cause court, none of the above करके पूछा जा सकता है आपसे। तो याद रखिएगा ये आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सेक्शन 95 देखते हैं जो कॉम्पनसेशन से रिलेटेड है। देखिए, compensation for obtaining arrest, attachment और injunction on insufficient grounds where in any suit, किसी भी सूट में जहां पे arrest या अटैचमेंट का ऑर्डर किया गया है, टेम्परेरी इंजंक्शन ग्रांट किया गया है, कोर्ट को ये लगता है कि ये arrest, attachment, injunction insufficient grounds पे था, या फिर the suit of the plaintiff fail कर जा रहा है और कोर्ट को ये लग रहा है कि यहाँ पे कोई रीजनेबल प्रोबेबल ग्राउंड ही नहीं था कि इसको इंस्टीट्यूट किया जाए, डिफेंडेंट कोर्ट में अप्लाई कर सकता है और कोर्ट इस एप्लीकेशन पे प्लेंटिफ के अगेंस्ट ऐसे ऑर्डर कर सकता है कि आप कॉम्पनसेशन दीजिए not exceeding 50,000 rupees as it deems necessary या reasonable compensation of the defendant for the expense और इंजरी, जो एक्सपेंडिचर हुआ है, जो इंजरी उसको कॉज हुई है, including the injury to reputation, provided that the court shall not award under this section and, um, uh, compensation an amount exceeding the limits of its pecuniary jurisdiction. तो 50,000 तक कर सकता है, लेकिन अगर पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन उतना नहीं है तो शायद वो ना कर सके कोर्ट। तो यहाँ पे लिमिट्स जो हैं उतने में ही कर सकता है। ऐसा ऑर्डर जो ऐसे एप्लीकेशन को डिटरमाइन करता है, कोई भी सूट, ये shall bar any suit for compensation. अब इसके बाद आप कोई कॉम्पनसेशन का सूट नहीं ला सकते इस arrest, अटैचमेंट और इंजंक्शन से रिलेटेड। तो कॉम्पनसेशन प्रीलिम्स में कई बार पूछा गया है, ये प्रीलिम्स में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है सेक्शन 95 से रिलेटेड। अब हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। सबसे पहले the order 38 of CPC deals with A interpleader, summary procedure, arrest and attachment before judgment, D temporary injunction. Question number 2, under which provision of CPC attachment before judgment is been provided? तो ये चार ऑप्शंस हैं, इसमें आपको जवाब देना है। Order 29 rule 1 2, order 40 rule, rule 4, section 96, order 38 rules 5 to 13. Question number 3, in the code of civil procedure, civil court can direct attachment before judgment in respect of any property in proceeding pending before it in accordance with the provisions of which of the following orders. इसका जवाब आपको देना है।
और question number four, attachment before judgment in a suit dismissed in default revives automatically on the restoration of the suit, does not revive automatically on the restoration of the suit, may or may not revive depending on the facts and circumstances of the case. D, neither A nor B. अब इस पॉइंट इस पॉइंट पे आपको एक चीज़ याद ये रखनी है कि यहाँ पे जो रिवाइवल की बात करी गई है, तो यहाँ पे जब suit is when the suit is dismissed for default और अगर उससे रिलेटेड कोई अटैचमेंट किया गया था तो वो रिवाइव नहीं होगा। तो यहाँ पे रिवाइवल नहीं होता है, ये याद रखिएगा। तो उसी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन पूछा है, ये मेरे मेरे से मिस आउट हो गया था। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है, attachment before judgment in a suit dismissed in default revives automatically नहीं, does not revive automatically on the restoration of the suit, may or may not, यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग देखेंगे मेन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। सबसे पहले which when can the court pass an order of arrest before judgment. Question number two, mention the grounds on which the court can order attachment of property, grounds पूछे गए हैं। Question number three, mention the rules regarding attachment of property before judgment. तो I think इसी के साथ सारे ही इंपॉर्टेंट रूल्स जो order 38 के थे वो हम लोग ने कवर कर लिए हैं, यानी कि arrest और अटैचमेंट दोनों ही कवर हो गया है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग टेम्पररी इंजंक्शंस और इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर्स पढ़ने वाले हैं, उनको समझने वाले हैं क्या रोल रहता है इनका। और उसी के साथ फिर हम लोग का आज का क्लास कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, take care and good bye.